दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे kachche dhaage फिल्म के बजट और Box Office Collection के बारे में, और साथ ही जानेंगे इस फिल्म से जुड़े कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में भी, और जानेंगे कि ये फिल्म Box Office में hit हुई थी या flop. तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। kachche dhaage सन 1999 में आई एक एक्शन थ्रिलर ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म में ajay devgan, saif ali khan, manisha koirala, Sadashiv Amrapurkar, नम्रता शिरोडकर, गोविंद नामदेव, माया अलग, अनुपम श्याम, विनीत कुमार, महावीर शाह और राजीव वर्मा नजर आए थे। इस फिल्म को मिलन लुथरिया ने डायरेक्ट किया था। इसे प्रोड्यूस किया था रमेश एस तौरानी और कमल एस तौरानी ने। और इस फिल्म की कहानी अंजुम राजाबली ने लिखी थी और इस फिल्म के डायलॉग संजय छेल और मिलन लुथरिया ने लिखे थे। इस फिल्म को कुल 290 स्क्रीन्स के साथ 19 फरवरी सन 1999 में रिलीज किया गया था। अगर बात करें बजट की तो इस फिल्म का बजट 10 करोड़ था और इस फिल्म ने इंडिया में 16 करोड़ 19 लाख का कलेक्शन किया था। आपको बता दूं कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन में 1 करोड़ 5 लाख का कलेक्शन किया था, तो अपने पहले हफ्ते में 5 करोड़ 70 लाख का कलेक्शन किया था। अगर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने 29 करोड़ का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था और फिल्म hit साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म के imdb rating की तो इस फिल्म को 6 रेटिंग मिले और ये फिल्म सन 1999 की 8वीं हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। वहीं बात करें म्यूजिक की तो इस फिल्म के लिए म्यूजिक नुसरत फतेह अली खान ने दिए थे और उसके लिरिक्स आनंद बख्शी ने लिखे थे। इस फिल्म में कुल 8 गाने थे, आज के सभी गाने सुपरहिट रहे थे। तो चलिए इस फिल्म से जुड़े कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। नंबर 1, इस फिल्म के ट्रेन सीन के स्टंट के दौरान ajay devgan की जान जाते जाते बची थी। नंबर 2, सैफ अली खान से पहले इस फिल्म में मॉडल अंजुम सेठ को साइन किया गया था, लेकिन कुछ कारण से बाद में उन्हें फिल्म से हटा दिया गया था। नंबर 3, ये फिल्म मिलन लुथरिया की डायरेक्शनल डेब्यू फिल्म थी। नंबर 4, इस फिल्म के लिए म्यूजिक नुसरत फतेह अली खान ने दिए थे और इस फिल्म के आधे से ज्यादा गानों को उनकी मौत होने के बाद रिकॉर्ड किए गए थे। नंबर 5, manisha koirala से पहले इस फिल्म में मयूरी कांगो को साइन किया गया था, लेकिन कुछ कारण से बाद में उन्हें फिल्म से हटा दिया गया था। नंबर 6, ये फिल्म सैफ अली खान और ajay devgan की साथ में पहली फिल्म थी। इसके बाद दोनों ने साथ में एलओसी कारगिल, ओमकारा और Tanhaji the unsung warrior film में भी काम किया था। नंबर 7, ये फिल्म सैफ अली खान और manisha koirala की साथ में पहली और एकमात्र फिल्म थी। नंबर 8, जब इस फिल्म की शूटिंग चल रही थी उसी बीच में सैफ अली खान ने अपना हेयर कट करवाया था, जिसके कारण मिलन लुथरिया गुस्सा हो गए थे, क्योंकि सैफ अली खान के पुराने हेयर स्टाइल में फिल्म की आधी शूटिंग हो गई थी। फिर सैफ अली खान ने मिलन लुथरिया से कहा था कि वे नए हेयर स्टाइल में ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। तो दोस्तों, आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और आप इस फिल्म को 5 में से कितनी रेटिंग देना चाहोगे हमें comment करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, comment करें, शेयर करें और ऐसी ही वीडियो पाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।